अभी हमारे साथ है NorthWestDelhi के Congress के प्रत्याशी RajeshLilothia जी। सर, ये जो चुनाव आप लड़ रहे हैं, यहाँ की जो ज़मीनी समस्या है, ये यहाँ जो दिल्ली की जो मेन समस्या है, आज बेसिकली इस क्षेत्र की जो womensafety को लेकर है, chainsnatching को लेकर है, ये जो सारी समस्या है, ये समस्या कैसे दूर होगी? क्योंकि इससे पहले आपकी सरकार थी, दिल्ली में आपकी सरकार थी, पिछले 5 साल से नहीं है, तो कैसे होगा ये सब?
देखिए, बड़े अफसोस की बात है कि दिल्ली के अंदर जिस तरीके से क्राइम बढ़ा है, महिलाओं के ऊपर अत्याचार बढ़ा है और जो क्राइम पूरी दिल्ली के अंदर बढ़ा, ख़ास तौर पे मैं नॉर्थ वेस्ट पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी की बात करूंगा तो ये बहुत एक पॉजिटिव साइन नहीं है। लेकिन इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैंने अपने चुनाव के मैनिफेस्टो में जो प्रायोरिटी रखी है, जिसमें मैं महिलाओं को सुरक्षा देने के लिए कार्यक्रम लॉन्च किया है, जिसमें इंदिरा शक्ति ऐप के नाम से जो लॉन्च कार्यक्रम है, उसमें कोई भी लड़की अपने मोबाइल फ़ोन में डाउनलोड करके उस ऐप को 4 टेलीफोन नंबर अगर फीड करती है और इन केस ऑफ इमरजेंसी अगर उसको ऐसा लगता है कि उसकी इज़्ज़त पे और उसकी जान पे ख़तरा है, तो साइड से जो पावर बटन है उसको 4-5 बार दबाती है, तो उसकी फैमिली के मेंबर्स के पास में मैसेज जाएगा विद लोकेशन कि मैं इस लोकेशन पे हूँ और मेरी जान खतरे में है। तो तुरंत उसके पेरेंट्स पुलिस की मदद से या ख़ुद उसकी मदद पहुँचाने में शायद उसको सहायता मिलेगी।
सर, यहाँ त्रिकोणीय चुनाव हो रहा है, Aam Aadmi Party के भी है और BJP के है और आप Congress से है, तो आप अपने आप को कहाँ देख रहे हैं यहाँ पे?
नंबर 1 पे जीतने वाली सिचुएशन में, और जिस तरीके से लोगों का अपार समर्थन, स्नेह मिल रहा है, उससे लगता है कि Congress पार्टी बहुत अच्छी तरीके से चुनाव जीतेगी। और हम यहाँ पे जो लोगों से वायदा किया है, लोगों को सेवा करने का, वो वायदा हम पूरा करेंगे।
सर, ये Congress, दिल्ली Congress का गढ़ माना जाता था, लेकिन ये पिछले 5 साल से आपके पिछले जो Lok Sabha चुनाव में एक भी सीट नहीं आया और इधर विधानसभा में नहीं, तो ये क्यों, ऐसा क्यों Congress को ये दिन देखना पड़ रहा है?
देखिए, दिल्ली के अंदर एक इस तरीके का मदारी आया जिसने लोगों को झूठ बोला और सब्ज़ बाग दिखाए, बड़े बड़े वायदे किए और लोगों को ऐसा लगा कि शायद ये कुछ करेगा। केजरीवाल ने जो वायदे किए वो कोई भी वायदा पूरा नहीं किया और लोगों ने एक मौका दिया था। दिल्ली के लोग बहुत दिल के साफ़ लोग हैं, मैं उनका आदर करता हूँ, सम्मान करता हूँ। उन्होंने विश्वास किया, लेकिन उनके साथ में विश्वासघात हो गया। आज Aam Aadmi Party एक्सपोज हो गई है पूरी तरीके से, और जिसकी वजह से जो Congress को नुकसान हुआ इस वजह से हुआ। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि आज जब मैं लोगों के बीच में जा रहा हूँ, लोग मतलब दिल खोल कर हमें अपना आशीर्वाद दे रहे हैं और उनको महसूस हो रहा है कि Congress पार्टी ही विकल्प है दिल्ली में भी और देश में भी उज्जवल भविष्य के लिए।
आम आदमी के साथ गठबंधन होने वाला था, फिर अचानक लास्ट लास्ट तक हाना हाना होते होते क्यों रुक गया?
कि गठबंधन की बात ख़त्म हो गई।
नहीं, क्यों, आखिर कारण रहा होगा ऐसा?
अरे अब कितनी बातें समझाएंगे, अब वो ख़त्म हो गई, जो बात गई गई। केजरीवाल से पूछिए क्यों गठबंधन करना चाहता था। वो अपने बच्चों की कसम खाकर अगर गठबंधन की बात कर रहा है तो केजरीवाल से सवाल कीजिए। हमारी तरफ से पहले दिन से बहुत मजबूत तरीके से स्ट्रॉन्ग स्टैंड था कि हम कोई गठबंधन नहीं चाहते, और ख़ास तौर पे ऐसे व्यक्ति के साथ में जिसकी मानसिकता गिरगिट वाली हो, जो हर कदम के ऊपर अपना रंग बदलता हो, अपनी बातों से मुकरता हो, तो ऐसे आदमी के साथ में किस तरीके से आप संबंध बना सकते हैं, किस तरीके से उसके साथ में किसी भी राजनीतिक दौर पर या सामाजिक तौर पर किस तरीके से उसके साथ में कोई अंडरस्टैंडिंग बना सकते हैं। चुनाव है ये, चुनाव के अंदर जो हमारा Congress पार्टी का मैनिफेस्टो ऑलरेडी लॉन्च किया है, जिसके अंदर न्याय योजना हमने दिया है गरीबों के लिए। गरीबों को हम 72,000 रुपये महीना साल का हर गरीब परिवार के घर में देने का वायदा किया है, उनके महिलाओं के अकाउंट में जाएगा। नौजवानों के लिए ये दिया है कि नौजवान कोई भी अगर कारोबार करना चाहता है उसको 3 साल तक किसी लाइसेंस, किसी परमिशन की ज़रूरत नहीं है। उसको काम करने के लिए सस्ते दर के ऊपर लोन मिल सकता है। और उसी तरीके से किसानों के लिए है, किसान अगर कोई लोन ले लेता था तो उसके ख़िलाफ़ वो वापस नहीं कर पाता था तो क्रिमिनल केस चलता था। राहुल गांधी जी ने एक ऐतिहासिक फैसला किया कि किसानों के ख़िलाफ़ लोन के ऊपर जो मुकदमा बनता था वो अब सिविल में बनेगा, क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स नहीं होंगी। उनका कर्जा माफ़ होगा, उनको मुआवजा दिलवाएंगे और उनके लिए एक हम इस तरीके का एक बोर्ड भी तैयार करेंगे जहां पर उन लोगों को उसके अंदर फ़ायदा पहुंच सके।
जीत कर आएंगे तो पहला काम क्या करेंगे जनता के लिए?
वो जब जीतेंगे उसके बाद बताएंगे।